जाहिन देखिए ब्लड के पार्ट वन में हम आपको ब्लड के बारे में बता दिये थे जिसमें हम RBC, WBC, प्लेटलेट, उसके साइज, घटने, बढ़ने ये सब के बारे में समझा दिये थे उसके यूज को ब्लड के पार्ट 2 में हम आपको क्लॉटिंग ब्लड बता दिये थे ब्लड कैसे जनता है प्रोथ्रोंबिन वगरा के क्या क्या काम है अब हम इस पार्ट 3 में यह देखते हैं कि ब्लड ग्रूप क्या होता है यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है और बहुत सिंपल तरीके स आधिकवा आपको सम्झाते हैं एक दम उस तरह जैसे डॉक्टर को बताए जाता है हम आपको स्टूडेंट की तरह नहीं मतलब जो मेडिकल के दॉक्टर होते हैं उनकी तरह एकदम उरीजनल बताते हैं आपको देखे कैसे जो blood group है ना इसके बारे में पहले समझे लैंडिश्टीनर और वीनर ने खो जा था एक्छुली अब जनरल कंपटीशन के ये भी पूछ देता है कि किसने खो जा था तो ये तो लैंडिश्टीनर और वीनर ने इनको खो जा था जो blood होता है बबू हम आपको part 1 में बतायते हैं 60% बार प्लाज्मा होता है बाकी 40% बार रूधिरानू होता है और उस रूधिरानू में RBC होता है हलाकि इसमें WBC platelet भी होते हैं लेकिन वह हम part 1 में आपको पढ़ा दिये हैं यहां मेरा main focus रहेगा कि आपको बहतरी इंधंग से blood group समझा सके तो देखिए अभी आप बस इध कि उसकोड की तरह होता है उसी में तैरते रहता है जिस तरह चाहे में चाहे पती तैरता है उसी तरह plasma में RBC तैरता है अब बात करते हैं जो liquid वाला part है प्लाज्मा उसमें एक antibody protein पाये जाता है उसे small a और small b से दिखाये जाते हैं दो तरह के protein होते है small a small b उसका size इस तरह से ह सकता है हलाग कि जब इसका size को बताएंगे तो केवल इसके एक spike यानि एक y वाले हिस्से को लेते हैं इतना बड़ा figure नहीं बनाते हैं तो आप से कोई कहागा कि antibody कहां पाये जाते हैं तो वो कहां पाये जाएगा plasma में हम आपको part 2 में बताए है कि WBC में antibody पाये जाता है तो आ plasma में पाये जाते हैं अब हम यह इसको अटाते हैं इसको ध्यान से रखेगा भी काम आएगा अब बात करते हैं RBC में RBC इसको red cell कहा जाता है इसका आकार गोल होता है आपको बताये थे इस RBC के बाहर एक antigen नामत protein पाये जाता है और यही antigen जो होता है यह A B होता है इसको भी बट इसको capital A या capital B कहते हैं और antigen को small a small b कहते हैं ताकि समझने में confusion नहों देखिए यही antigen क्या कर देता है group का निधारण कर देता है तो आपसे दो question यहीं बन जाते है कि किसी व्यक्ति के blood group का determination किया जाता है वो antibody के अधर पर किया जाता है कि antigen तो पहला antigen दूसरा कहेगा कि antigen कहां पाय जाते है WBC RBC कहां पाय जाएंगे तो RBC में यानि red blood cell के बाहर पाय जाते हैं तो आप चलिए हम लोग group को देखते हैं कि कैसे doctor पता कर लेता है कि group आपका a है की बीए तो simple तरीका है एक मिनट लगता है group पता करने में किसी के blood group को एक से दो मिनट में आराम से पता कर लेते हैं कैसे तो समझीए देखिए पहले तो हम यह आपको बता देते हैं डॉक्टर कैसे चेक करता है आपके एक बून ब्लड निकालता है उसको दो सीसे के उपर रखके उसको पतला करता है अब माइक्रो इसकोप से देखके आपको बता देता है अब हम यह देखते हैं कि सश्राव देखता क्या है और क्या हमको माइक्रो इसकोप मिल जाए तो हम बता देंगे कि कि नहीं आपको गारेंटी देते हैं इस वीडियो लेक्चर के बाद आप भी अपना ब्लड ग्रूप खुच चेक कर सकते हैं के वल और आपको माइक्रोइसकोप की जरूवत है क्योंकि उतने छोटे चीज को आप ऐसे नंगी आंग से नहीं देख सकते हैं देगे एक चीज तो ग्रूप A का ब्लड ग्रूप A किसे काएंगे तो देखिया है पता कैसे चलेगा तो उसके ब्लड का हम RBC देखेंगे आपको पार्ट वन में हम बता दिये थे RBC का आकार गोल होता है इस RBC के बाहर A के समान देखिए A ऐसे ही लिखा जाता ने A ऐसे काट दीजेगा तम ने A बनेगा तो आप सौट कट समझ ये कि A के समाना इसे त्रिभूच के समाना इसे निकला रहेगा तो वो इसी को देख लिजेगा तो समझ जएगा कि वो कौन सा एंटीजेन है A एंटीजेन है capital A एंटीजेन है और जिसमें एंटीजेन A पाया जाएगा उसका ग्रूप कौन सा ये blood group A, ये तो antigen को दिखा रहा है, और ये RBC किस में तैर रहा होता है, एक पानी में तैरता है, जिसे हम क्या कहते है, प्लाजमा कहते है, उसमें कोई न कोई anti body पाये जाता है, तो उस anti body का सकल ऐसे होता है, तो हम आपको बताये थे कि इसके एक ही shape को लिया जाता है, ताकि figure आराम से बन सके, तो ध्यान दिजेगा कितना हुस्यार किया है प्रकृर्ति यहाँ पर, ये जो y shape का है न, इसे क्या कहते है, ये antibody, ये antibody जो B है, जो liquid भाग है, जिसमें ये antigen यानि RBC तैर रहा है, इसके हूं को देखेगा न, तो ये curve के समान है, ये A के समान नोकीला नहीं है, बलकि ये B, जिस तरह ABCD में B लिखेगा, तो B को ऐसे curve बनाएगा न, तो ऐसे ही ये curve के समान बनाएगा, यहाँ पर ये curve रहता है, तो ये curve हो गया, यहाँ पर तो इसमें कौन सा antigen पाएगा, B, तो देखिया, आपको डॉक्टर ये नहीं चेक करता है, डॉक्टर ये च इसमें A blood group होता है, यानि जिनमें A antigen होता है, उसमें B antibody होता है, antibody को small से दिखाते है, अब आप बताइए, अगर ये curve न रहके त्रिभूज बन जाता, तो ये वाला जो नोकिला हिस्सा है, इसमें जाके फंस जाता, और जब फंस जाता, तो ये इसको बहने में दिक्कत होता क्योंकि ये कण के समान होता है, RBC है, दिक्कत हो जाता, फंस जाता, तो याद रखेगा, अगर antigen A है, तो उसके साथ antibody B आएगा, B में इस तरह curve बना रहता है, तो ये B कैसे बनाएगा, curve, ये इसमें इसमें फंस ता नहीं है, संगना गया, अब हम देखते हैं blood group B के बारे म antigen पाए जाता है, वो B के समान curve बना होता है, जिस तरह से B के उपर curve होता है, वैसे ही इस पर curve बना होता है, अब आप बताएगे, ये RBC तैरेगा किसमें, प्लाज्मा में, और प्लाज्मा में antibody पाए जाता है, antibody को small से लिखा जाता है, यहाँ antigen B है, तो antibody कौन सा जग है, A, अब आप बताएगे, A कैसे लिखा जाएगा, capital A इस तरह लिखेगा कि नहीं लिखेगा, तो उसी तरह इसका जो मुह होता है, वो का अंदर धासा होता है, इसलिए धासा होता है, कि यह जो RBC है, यानि जो antigen है, वो तैरेगा, तो इसमें फसेगा नहीं, वरना अगर इस A मे A के समान रहेगा तो A, अब B के समान कर्व रहेगा तो B, इतना समझगे हैं, अब Blood Group देखते हैं AB, AB Blood Group में antigen A भी रहता है और antigen B भी रहता है, यानि इस पर एक त्रिभूज के समान भी रहेगा, और B के समान कर्व भी रहेगा, तो नहीं में आ गया, लेकिन इसके साथ एक खत्रा है खत्रा क्या है कि अगर इसके साथ आप कोई एंटीजन देते हैं मान लिजे इस तरह का एंटीबोडी देते हैं जिसमें ये वाला है तो ये इसमें फहुंस जाएगा और मान लिजे कि अगर आप इसमें ये वाला कर्व वाला देते हैं तो भी इसमें फहुंस प्लाजमा के antibody में फंस न जाएं इसलिए इनमें किसी भी परकार का antibody होता ही नहीं है इनमें antibody नहीं होता है किसी को कोई दिक्कत नहीं तो यह blood group को नहीं हो गया A B अब हम चलते हैं blood group O के बारे में blood group O में जो group O है इसमें O इसलिए है क्योंकि ना इसमें A है ना B है इसके कहने का सेंस होता है जीरो लेकिन इसे O कहा जाता है क्योंकि इसमें ना A होता है ना B होता है यानि इसके बाहरी सर्फेस एकदम सपार्ट होता है अब सपाट होने से फाइदा ये है कि ये A के सेप का antibody जिसे इसमाले कहते हैं वो भी इसमें नहीं फंसेगा और B का जो सेप है कर्व जो बन गया राताई से धसा हुआ ये भी इसमें नहीं फंसेगा तो इसमें दोनों प्रकार का antibody पाया जाता है समया अब आप RBC यानि ये गोल वाले का सकल देखके बता सकते हैं कौन सा blood group है अब एक बात बतेए बीमारियों से रक्षा ये प्लाजमा का antibody कर रहा था antibody कर रहा था अब जरा देखिए तो जिनका blood group O है उनमें A वाला भी antibody है और B वाला भी antibody है तो biological terms में ऐसा देखा जाता है कि जिनका blood group O होता है वो बहुत ही कम बीमार पड़ते हैं क्योंकि उनमें दोनों प्रकार के लड़ने वाले antibody उपस्थित हैं सब्सक्राइब तब आप कहिएगा कि सर ब्लड ग्रूप AB वाले का क्या होगा तो ब्लड ग्रूप AB वाले के बाहर यह antigen है और B antigen यह फंस ना जाए दोनों इसलिए इसमें कोई antibody नहीं होता है यह थोड़ा जादे बीमार पड़ते हैं सब्सक्राइब आप ब्लड ब्लड ग्रूप AB अराम से बता सकते हैं अब आप बता इना इसके बार उन कुछ भी नहीं बना है तो ब्लड ग्रूप O अगर हम curve बना दिये, तो B, curve के साथ साथ ये भी बना दिये, तो A, इसमें कितना टाइम लगेगा देखने में, मरीश से आप क्या निकालिए, blood निकालिए, सीसे के स्लाइट पैसे रख के पतला कर दिजे, blood को, माइक्रोइस्कोप से देखिए, अगर उसके गोल गोल, हम आपको पहले ही बताएते, गोल आकार RBC का होता है, उसके बाहर antigen देखना है, A के समान रहेगा तो A, कर्व रहेगा तो B, दोनों मिल गया तो A भी, नहीं मिला तो O, सन्या, अब जया ध्यान से समझे, आप blood group के बारे में समझ गया है, अब समझते हैं, कि blood group A वाले का, अगर B वाले को चढ़ा दे, या B वाले का A को चढ़ा दे, तो क्या होगा, देखिए, blood group के आधान परदान के समय, group से कोई दिक्कत नहीं होता है, यह दिक्कत ससुराई plasma में उपस्तित antibody कर देता है, कैसे जरा ध्यान से समझे, अगर हम किसी blood group B वाले का blood किसमें चढ़ा दे, A वाले में, तो ध्यान दीजे, यह group है, यह इसमें टकराएगा ही नहीं, क्योंकि फंसने के लिए कोई रास्ता ही नहीं है, लेकिन आप दियान से दिक्कत कहा आने वाला है, यह जो गोलका मुडिया वाला B है न, यह इसके antibody में जाके फंस जाएगा, और इसका B वाला का antibody का इसे कोना वाला खांच बना है, इसके खोपढ़िया में जाके फंस जाए एक दम लसरा जाएंगे सब, तो blood आगे flow नहीं हो पाएगा, और जब blood flow नहीं हो पाएगा, तो व्यक्ति की मौत हो जाती है, इसलिए एक blood group को मिला लिए जाता है, अब देखिये, कभी group group नहीं मिलता है, वो जाके फंस जाता है किस से, anti body से फंस जाता है, इतना समझ्या गय होगा आप लोगो, क्या A का group B को देजएगा, मर जाएगा, B का देखिये, A को मर जाएगा, कैसे मरेगा, कि जो जहां तहां blood है ना, उसी में फंस के रह जाएगा, blood आगे नहीं बढ़ पाएगा, तो यह blood group समाझ में आगे आप लोगो, कि blood group कैसे निकालते हैं, blood group basically depend करता है एंटीजेन पर, तो यह एंटीजेन बाहर के हिसाब से होता है, सेम सेम में blood group चड़ाना चाहिए, ऐसा नहीं कि O वाला किसी को देदीजे, A B वाला किसी से ले लिजे, एकदम मजबूरी में यह लिया जाता है, आप इसका एक skin shot लिजे, हम आपको RH factor बताते हैं, आप सुने ह होंगे, इनका blood group positive है, इनका negative है, यह RH क्या होता है, इसका एक skin shot लिजे, फिर समझाते हैं, देखिए, यह RH factor क्या होता है, एक वैज्ञानिक थे, जिनका नाम था वीनर, उन्होंने जब blood group देख रहे थे, तो उन्होंने देखा कि यह जो antigen है, इसके बाहर antigen A, B तो उपस्त सिथा ही है, कुछ और भी चीज उन्होंने देखा, देंस से देखिए आप तो, यह कौन सा blood group होगा आप बताई है, A के समान निकलाते है, यह कौन सा होगा, B, इतना तो समझ में आ गया होगा न, आप लोगको A, B, बच्चा वाला चीज होता है, A, B पता करना तो, यह क्या ह अकसर आते रहते हैं सामलों के इधर, रीसस बंदर, उसी रीसस बंदर के में, उन्होंने जब रीसस बंदर का blood group देख रहे थे, तो उन्होंने देखा कि कुछ बंदरों का blood group A है, किसी का blood group B है, अचानक उनको इन बंदरों के blood में एक चौकोर सी आकृती दिखाई दी इस दरा से, तो इस चौकोर आकृती को देख कर, वीनर जो थे, कन्फ्यूज हो गया, कहें कि इसे सुरही गोल रहता तो B बोल देते हैं, इसे तिरभूज के समाल रहता थे, ये बोल देते हैं, ये चौकोर कैसे हो गया, तो दूसरे भी इसस बंदर को देखें, तो उन्होंने देखाने भी है, इसको ब्लड ग्रूप भी है, इसमें कोई भी चौकोर आकृती नहीं है, अब उनके मन में जग्यासा है, वो धेर सारे बंदरों का ब्लड इकत्था किये, ब्लड ग्रूप A है कि B ये तो पाचा नहीं जा रहे थे, तो उन्होंने ध्यान से वो चौकोर वा उसे करते हैं पॉजिटिव और नहीं रहता है तो निगेटिव, मैथ में अगर आपने पैसा आपका है तो पॉजिटिव, दूसरे से उधार लिए तो निगेटिव, फीजिक्स में पॉजिटिव का मतलब दिशा सीड़ा है, निगेटिव का मतलब दिशा उल्टा है, केमस् ग्रूप निकला पता चला कोरोना पॉजिटीव गए निकल गया कोरोना निगेटीव नहीं है तो बाइलोजी का जो टर्म्स होता है अगर कोई चीज एपसेंट है यानि अनुपस्थित है तो उसे कहते हैं निगेटीव और अगर उपस्थित है प्रिजेंट है तो उसे कहते ह मीनर ने देखा कि जिस रीसस बंदरों में ये चौकोर चीज था उसे कहा गया कि रीसस पॉजिटिव क्योंकि पहली बार ये रीसस बंदरों में देखा गया था अथा रीसस का पहला दू अच्छा लिजे आरेच जिसमें था वो पॉजिटिव अब इसमें है नहीं तो इसका और एच क्या हो गया निगेटीव तो आप अपना ब्लड ग्रूप ऐसे ही निकालते हों जैसे मेरा ब्लड ग्रूप है ओ पॉजिटिव अगर हम कहा दें कि आप फीगर बनाईए तो फीगर कैसे बनाएगा वीडियो को रोक कर आप तेरा फीगर बनाईए पॉस कीजिए वीड प्रकार का एंटीजेन उपस्थित नहीं है तो यह मेला मेरा यह क्या हो गया ब्लड ग्रूप और हम आरेच पॉजिटिव हैं तो हमारे उपर इस तरह से चौकोर वाली आकृती उपस्थित होगी यह चौकोर आकृती किसको बताता है आरेच को सहंगा गया हम जल्दबाजी में बना दिये हैं आप अच्छे से बनेगेगा वरना वीडियो लंबा हो जाएगा तो यह तो मेरा एंटीजेन हो गया अब मेरा एंटीजेन नहीं है तो मेरे में दोनों प्रकार का एंटीजेन नहीं है तो मेरे में दोनों प्रकार का एंटीजेन है ए भी है और बी भी है और एंटीजेन किसी भी प्रकार का नहीं अब मेरा ब्लड ग्रूप ओ पॉजिटीव है कौन सा है ओ पॉजिटीव तो यह वाला ना इसमें कर्व बना है और ना इसमें त्रिभूज बना है तो इसका मतलब है ओ और यह चोकोर बना यानि रीशस हो जाती है इतना समंझ में आगे आप लोगो निकाल सकते हैं आप सब लोग अपने अपने ब्लाड गूर्प को निकाला यह फीग बना यह कि आपका आरह का सारफ रयेगा फीगर यह बना यह आपका एंटी बाडि कसा बनेगा और अपना तो बनेभे उनका भी बना लीजेगा जिससे फोनों पर बतियाते रहते हैं आप लोग सब्सक्राइब आप पूछ पूछ किए तो यह आप बना लेंगे फीगर में आप इसका स्क्रीन सोट लीजे फिर आम आगे समझाते हैं आप यह सुने होंगे कि कौन सा ब्लड ग्रूप किसी को दे सकता है यानि सर्वत्रिक डाता यानि डोनर कौन होता है ओ लेकिन इग्जाम में अगर डीटेल से पुछेगा ओ में से कौन सा ओ तो ओ निगेटीव ओ निगेटीव होना चाहिए क्योंकि ओ यह बताता है कि इसके आरबी सी के बाहर ना एक के समान त्रिभूज है ना बी के समान कर्व है और निगेटीव यह बताता है कि ना चौकोर रीसस है तो इसके बाहर तो कुछ हईये नहीं है ससुरा किसी में चाहा तो कोई बवाले न कुछ के समान ए भी है और कर्म के समान बी भी है और साथ साथ इसको पॉजिटिव कर दीजेगा ना ए भी पॉजिटिव तो इसका मतलबी हो जाएगा कि इसके बाहर चौकोर वाला रीसर्स भी है यानि इसके पास तीनों का तीनों चीज़ उपस्तित है इसकी से ले लेगा फर कि अगर एक कोई मेल है यानि पूरूस है और फिबर का निगेटीव है और उसमें अगर उन दोनों की विवा कर दी जाती है, शाधी हो जाती है, तो इसमें Erysthoroblastosis की घटना देखी जाती है, और ये घटना क्या होती है, कि इससे जो उत्पन संतान होती है, वो केवल एक संतान ही जीवित रहती है, उसके बाद जो भी जब भी ये महिला गर्वती ह होगी, तो 2-3 महिने का बच्चा उसके पेट में रहेगा मर जाएगा या तो पैदा होते ही मर जाएगा, क्योंखि जब बच्चा ने रहता है, तो उसकी जो इम्योटिक स्यक होती है. जो जिल्ली में रहता है, जब वो फॉटता है, तो मा के ब्लड का निएटिव आपिता क का positive match कर जाता है जिससे की वो बच्चा मर जाता है इस घटना को हम erythroblastosis कहते हैं आप अपने यहां भी देखे होंगे किसी का यह कई बच्चा होता उसके बाद होता ही नहीं है हमारे मालने में भी एक आदमी है उनका यह कई बच्चा है उसके बाद हुआ ही नहीं बच्चारे 15 साल से ट्राई मार रहे हैं उनको कौन समझाए भी यह आप लोगो ब्लड गुरूप के बारे में कौन पॉजिटिव कौन निगेटिव होता है आप सब अपने अपने ब्लड का फिगर बनाएंगे माइक्रोइस्कोप है तो चेक भी कर लिजेगा अपना अपना आप ब्लड गुरूप बोले थें कि पूरा ब्लड गुरूप जो है वो हम आपको तीन पार्ट में पढ़ा देंगे पार्ट वन पार्ट टू पढ़ा दियें ये पार्ट थरी था ये काफी लंबा हो जाएगा इसलिए हम पार्ट फोर बना रहे हैं उसमें आपको पार्ट फोर में वो बता देंग कि आगर पिता का A है माता का B है तो बच्चिक में किस बलड की संभावना होगी वो थोड़ा सा लंबा हो जाता है चाक और वीडियो काफी लंबा हो जाएगा इसलिए हम पार्ट 3 को यहीं रोकते हैं पार्ट 4 में हम आपको माता पिता वाला समझा देंगे आप इसका स्किन सट लेना चाहिए तो ले सकते हैं जाहिन